करने वाले हैं केमिकल इक्विलिब्रियम में प्रॉब्लम सॉल्विंग और ये है सेशन नंबर वन, ठीक है। तो गाइस प्रॉब्लम सॉल्विंग में बहुत मज़ा आएगा और उसी से क्लैरिटी होगी कि क्वेश्चंस हम जो कर सकते हैं वो किस तरीके से हम अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है गाइस। तो पहला क्वेश्चन जो आपके सामने है उसको आप नोट ज़रूर कर लीजिए। There is a homogeneous gaseous reaction, मतलब यहाँ पे X, Y as well as Z सभी के सभी गैशियस हैं, ठीक है। टेम्परेचर यहाँ पे मेंशन्ड है, टेम्परेचर यहाँ पे है 473 केल्विन, बाकी इससे कोई फ़र्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा वो आपको बाद में पता लगेगा। केसी की वैल्यू दी हुई है, केसी की वैल्यू दी हुई है 0.35, इसकी कुछ यूनिट्स भी हैं, उसकी आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे उसके अलावा x के नंबर ऑफ मोल्स इनिशियली दिया हुआ है 1 और y के इनिशियली नंबर ऑफ मोल्स दिया हुआ है 2, ठीक है। क्वेश्चन में पूछा हुआ है आपसे, क्या पूछा हुआ है? हाँ, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ध्यान रखना। At what pressure, at what pressure 60% of X converts to Z, 60% of X converts to Z, ठीक है। हाँ, तो कितना प्रेशर होगा भाई? इक्विलिब्रियम अचीव हो गया, ये हमने एज्यूम कर लिया है कि इक्विलिब्रियम अचीव हो चुका है, इतना मैं आपको बता देता हूँ। तो वो प्रेशर बताना आपको, टोटल प्रेशर आपको बताना है सिस्टम में जो होगा जिस समय 60% ऑफ एक्स कन्वर्ट हो चुका होगा जेड में। गॉट it guys? तो देखिए, शुरू शुरू में क्वेश्चंस अपने आप से शायद नहीं होते, तो अगर आपने पहले ये चैप्टर नहीं किया हुआ है तो आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कैसे कर पाओगे? तो मैं आपको समझाता हूँ what is the right way to do it. देखो, यहाँ पे अपने को दिया हुआ है केसी, ठीक है। अब पहली चीज़ प्रेशर देख के हमें समझ में आ रहा है कि यार यहाँ पे अगर हम केपी निकाल लें तो सही रहेगा। तो यहाँ पे केपी निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा? देखो, केपी और केसी का रिलेशन आप सभी को याद है, क्या होता है बोलो? KP is equal to KC multiply by R T delta N, power क्या होती है? Delta N gaseous. अब ये बताओ डेल्टा एन गैशियस अगर हम यहाँ पे देखें तो number of gaseous product minus number of gaseous reactant कितना होगा? माइनस टू, तो ये वैल्यू माइनस टू आएगी। आर की जहाँ तक बात है, R will be 0.0821, जिसको अप्रॉक्सीमेटली हम 0.08 भी ले सकते हैं या 0.082 भी ले सकते हैं। जहाँ तक टेम्परेचर की बात है, हमेशा वो केल्विन में होना चाहिए, तो that is actually 473 kelvin. इसके बाद अगर मैं केसी की बात करूं तो केसी हमें ऑलरेडी दिया हुआ है, समझ गए आप सभी? यस। सो ये सब देखने के बाद जो केपी की वैल्यू आएगी, ठीक है ना, कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, कैलकुलेटिव क्वेश्चन है काफ़ी, तो it will come out to be 2.32 into ten की पावर माइनस फोर, ठीक है, आप निकाल के देख लीजिएगा, ये वैल्यू आएगी यहाँ पे। Now the point is कि भाई अब केपी जो है उसकी वैल्यू तो आ गई, केपी होगा क्या? What is KP? भाई सीधी बात है यार, partial pressure of Z Divide by partial pressure of X multiply by, मतलब इसके बाद मल्टीप्लाई करें पी वाई का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अगर हम शुरू में देखते हैं तो यहाँ पे शुरू में इनिशियली मोल जो है वो कितना है, वन एंड टू, और यहाँ पे जेड कितना है, ज़ीरो, ठीक है। अब देखो अगर हम बात कर रहे हैं, अ, इनिशियली अपने को पता लग गया, अब इक्विलिब्रियम अचीव हो चुका है, इक्विलिब्रियम अचीव हो चुका है तो वन में से मान लो कितना पार्ट चला गया, एक्स चला गया। अगर वन में से एक्स गया है तो टू में से कितना जाएगा, टू एक्स जाएगा। समझ रहे हो क्यों जाएगा टू एक्स, समझना भाई। देखो ना ये कंबाइन किस रेशियो में कर रहे हैं, वन इस टू टू में कंबाइन कर रहे हैं, यानी अगर एक्स का एक मोल रिएक्शन करेगा तो वो दो मोल वाई से रिएक्शन करेगा। तो अगर यहाँ पे एक्स यहाँ पे निकला है तो ये एक्स किससे कंबाइन कर रहा है, वाई से ही तो कंबाइन कर रहा है, तो इसका रेशियो भी क्या रहेगा, वन इस टू टू रहेगा ना, जो ये रिमूव हो रहा है। जेड कितना बनेगा, हाँ जेड बनेगा एक्स। तो इस स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो हमें सारी चीज़ें, सारी इंफॉर्मेशन बताता है। Got it everyone? Yes. तो टोटल मोल्स अगर मैं देखूं यहाँ पे एन टी, टोटल मोल्स कितना आएगा, ऐड कर लो इन सबको, that will come out to be three minus two X, ये आ गया टोटल मोल्स। गॉट it, ठीक है। अब एक्स की वैल्यू अपने को पता है ऑलरेडी, एक्स की वैल्यू हमें ऑलरेडी पता है, पर इसको एंड में लगाएंगे। देखो लिखा हुआ है ना sixty percent of X is converted, साठ परसेंट एक्स यानी एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, वन का सिक्सटी परसेंट यानी पॉइंट सिक्स। तो एक्स हमें ऑलरेडी पता है गाइज पॉइंट सिक्स, एक्स कितना आ जाएगा, पॉइंट सिक्स आ जाएगा, ठीक है। चलो अभी भी लगा दो तो भी चल जाएगा। तो यहाँ पे पॉइंट सिक्स वैल्यू आ चुकी है। अब क्या करना है आपको, हाँ अब देखो पार्शियल प्रेशर जो होता है वो क्या होता है, जेड का, जेड का पार्शियल प्रेशर क्या होगा, एक्स जो उसके खुद के मोल्स हैं, जेड के मोल्स हैं, divide by total, total mole कितना है यार, थ्री माइनस टू एक्स। तो ये हो गया, समझ गए, हाँ ये हो गया mole fraction into total pressure. अब ये जो प्रेशर है ये कितना है, ये अपने को निकालना है, डिवाइड बाय सिंपल आप पी एक्स निकाल लो। पी एक्स क्या आएगा, one minus X divide by three minus two X. आपकी मर्जी एक्स की वैल्यू पहले पुट करो या बाद में करो, इसको पी से मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, क्लियर है। सिमिलरली पी वाई अगर हम देखें तो वो क्या आएगा, वो आएगा two minus two X divide by three minus two X multiply by P का स्क्वायर। गॉट it guys. तो इसमें सब कुछ आपको पता है, के पी आपको पता है, एक्स आपको पता है, पी आपको निकालना है गाइज। तो देखिए यूनिट्स का ध्यान रखना बहुत बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे अगर आपने R point zero eight two में लिया है तो समझ जाओ यहाँ प्रेशर जो आएगा वो किस में आएगा, एटमॉस्फेयर में आएगा। तो the value will be one eighty A T M, one eighty eight atmosphere will be the correct value. समझ में आया गाइस? तो देखो ध्यान रखना होता है, बस कैलकुलेटिव क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना। यस, चलो Here comes the next question. Next question interesting question है। देखिए इसमें हमारा ये हेट्रोजीनियस इक्विलिब्रियम है, N H four H S जो है भाई साहब ये डिसोसिएट हो रहे हैं। ये किसमें डिसोसिएट हो रहे हैं? सॉलिड। ये गैसियस एन एच थ्री में प्लस एच टू एस में डिसोसिएट हो रहे हैं, इन दोनों में डिसोसिएट हो रहे हैं और इक्विलिब्रियम अटेन हो चुका है। टेम्परेचर यहाँ पे है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। केपी की वैल्यू दी हुई है, केपी की वैल्यू है zero point three four, zero point three four value दी हुई है। आपको बताना है टोटल प्रेशर बताना है, ठीक है, टोटल प्रेशर एट इक्विलिब्रियम यानी पी की वैल्यू आपको बतानी है। एंड उसके अलावा सबके पार्शियल प्रेशर भी बता सकते हो, ठीक है, बाकी सबके यानी इन दोनों के पार्शियल प्रेशर भी आप बता सकते हो। गॉट it everyone, clear है? यस। तो इसको कैसे करोगे? तो गाइज देखिए, it is very very easy, बहुत आसान है। देखिए यहाँ पे ये सॉलिड आते ही इसकी एक्टिविटी यानी इसका कॉन्सेंट्रेशन या सब कुछ क्या लेते हैं वन, तो इसकी टेंशन तो छोड़ दो आप सीधा। अब इसको केपी की टर्म्स में देखें तो सिंपली क्या है, partial pressure of N H three multiply by partial pressure of H two S. Got it everyone, समझ में आया आप सभी को? यस। अब देखो यार, समझो यहाँ पे दोनों का मोलर रेशियो कितना होने वाला है, वन इस टू वन होने वाला है ना, वन इस टू वन रेशियो है यहाँ पे, ठीक है। अगर दोनों वन इस टू वन है तो अगर मैं किसी का भी पार्शियल प्रेशर निकालूं, मान लो मैं निकालूं partial pressure of H two S, तो वो कितना होगा, वो टोटल प्रेशर का हाफ ही तो होगा, क्योंकि भाई देखो दोनों का molar ratio one is to one है, जो मोलर रेशियो होगा वही इनके पार्शियल प्रेशर का भी रेशियो होने वाला है। गॉट it? क्योंकि देखो वो क्या होता है, पार्शियल प्रेशर याद करो, वो होता है mole fraction into total pressure. अब मोल फ्रैक्शन इनका क्या आएगा, दोनों का हाफ हाफ मोल फ्रैक्शन ही तो आएगा, समझ गए आप सभी? यस। सो गाइज क्योंकि ये तो प्रेशर में कंट्रीब्यूट करेगा नहीं, N H four H S जो है ये प्योर सॉलिड है तो ये प्रेशर में कंट्रीब्यूट नहीं करने वाला, समझ गए आप सभी? यस। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो pressure of N H three है वो है पी बाई टू, ये भी है P by two is equal to zero point three four. तो ये थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था जिसमें अपने को दिमाग लगाना था कि यहाँ पे जो partial pressure N H three है और एच टू एस है, टोटल प्रेशर जो एक्सर्ट हो रहा है उसका हाफ जो हो रहा है वो क्लियरली एन एच थ्री की वजह से है और हाफ किसकी वजह से है, एच टू एस की वजह से है। गाइस इससे pressure will come out to be one point one seven, इससे वैल्यू आएगी one point one seven. Is it clear to you? Okay, obviously A T M. अब इससे पार्शियल प्रेशर तो आप निकाल ही सकते हो, ठीक है। हाँ, तो डायरेक्टली हम पार्शियल प्रेशर की टर्म्स में भी बात कर सकते हैं, ठीक है, और इससे क्या हो जाता है, आसान हो जाता है चीज़ें। यानी इसमें हमने पहले मोल्स नहीं लिए, मोल्स से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मोल्स से कैसे करोगे वो अप्रोच मैं आपको बता देता हूँ। देखो अगर ये हमारी रिएक्शन है N H four H S convert हो रहा है N H three and H two S, तो this is 1, ये 0, ये 0, समझ गए? यस। अब यहाँ पे 1 में से x निकल गया इक्विलिब्रियम पे, है ना, इक्विलिब्रियम पे x यहाँ से रिमूव हो गया, तो यहाँ x बचा, यहाँ x बचा। अब देखो अगर अपने को partial pressure of H two S निकालना है तो इसका अगर मैं मोल फ्रैक्शन निकालूंगा तो it will come out to be x by two x, यानी वन बाय टू। स्टूडेंट्स को डाउट आता है सर ये क्यों नहीं लिया हमने? भाई देखो ये टोटल मोल्स में हम इसलिए काउंट नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि ये जो है ये टोटल you know pressure में इफेक्टिव नहीं होगा, ठीक है ना। यस, तो ये टोटल प्रेशर में कंट्रीब्यूट नहीं करेगा तो इसको हम नहीं लेंगे। तो टोटल मोल्स में only these two units will be considered. तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, समझ गए, ये अपने को अच्छे से पता होना ज़रूर चाहिए। चलिए guys, now let's move on to the next question. देखिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे अपने को दिया हुआ है एक रिएक्शन का केसी, केसी दिया हुआ है 50, टेम्परेचर दिया है 100 डिग्री सेंटीग्रेड। जो यहाँ पे रिएक्शन है वो क्या है? Reaction is A two gaseous plus B two gaseous gives us two A B gaseous, ठीक है, होमोजीनियस गैसियस रिएक्शन है। यहाँ पे वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो देखिए हो क्या रहा है, यहाँ पे 1 लीटर फ्लास्क है, there is a 1 litre flask जिसके अंदर क्या है, जिसके अंदर है 1 मोल ऑफ ए टू, जिसमें एक मोल है ए टू का, उसको कनेक्ट किया जा रहा है 2 लीटर फ्लास्क के साथ, जिसमें क्या दिया हुआ है, यस, उसमें दिया हुआ है 2 मोल ऑफ बी टू। पूछा गया है फाइनली कितना ए बी बनेगा, how many moles of A B would be formed at equilibrium, ठीक है, how many moles of A B would be formed at equilibrium, A B के कितने मोल यहाँ पे फाइनली बनेंगे, सही है। तो देखो पहली चीज़ तो ये समझ जाओ, 1 लीटर है, दूसरा 2 लीटर है, टोटल वॉल्यूम अगर हम इसको कनेक्ट कर देते हैं तो टोटल वॉल्यूम 3 लीटर्स हो जाएगी। Is it clear to you? Yes. अब देखो ये है ए टू, दूसरा है बी टू और फाइनली बना है टू ए बी। अब इसमें अगर हम समझें तो सबसे पहले इनिशियली, इनिशियली ए टू कितना है, 1 है, बी टू टू है और ए बी उस समय नहीं बना है। अब इसके बाद इक्विलिब्रियम अचीव हो गया है। एट इक्विलिब्रियम यहाँ से मान लो एक्स मोल निकल गया है, तो यहाँ से भी कितना निकलेगा, उतना ही निकलेगा, क्योंकि ए और ए टू और बी टू का रेशियो कितना है, वन इस टू वन। लेकिन यहाँ क्या बनेगा, ट्वाइस बनेगा। यहाँ पे क्या बनेगा, ट्वाइस बनेगा।
समझ गए? ये ट्वाइस डायरेक्टली स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से अपने को समझ में आ जाना चाहिए, है ना। अब देखो ये अपने पास आ गया है। अब केसी की बात कर रहे हैं तो यार ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, बस इसमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करनी पड़ेगी। केसी क्या होगा? कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए बी का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर मतलब टू एक्स बाई थ्री, भाई वॉल्यूम है ना, वॉल्यूम से डिवाइड करोगे ना कॉन्सेंट्रेशन के लिए, का square divide by one minus x divide by three multiply by two minus x divide by three, ठीक है। एक बात मैं आपको बताता हूँ, इंटरेस्टिंग बात, कि अगर डेल्टा एन गैशियस जीरो है, if delta N gaseous is equal to zero, in that scenario volume वाला फैक्टर हमेशा कैंसिल आउट हो जाएगा। लॉजिकल है ना भाई, सीधी बात है। अगर यहाँ पे जो पावर है, जो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है, यहाँ पे यहाँ पे दोनों ऐड कर रहे हैं, सेम आ रहा है, तो if delta N gaseous is zero तो वॉल्यूम फैक्टर अगर यहाँ पे ज़्यादा भी होता तो it won't have made any difference at all. इसकी वैल्यू दी हुई है फिफ्टी, तो गाइज इससे एक्स की वैल्यू आएगी, दो वैल्यू आएँगी, पता है आपको, दो रूट्स आएँगे, एक आएगा पॉइंट नाइन थ्री, एक आएगा two point three three. Clearly x की वैल्यू वन से ज़्यादा तो नहीं हो सकती, तो ये जो है ये भाई साहब नेग्लेक्ट हो जाएँगे और इससे ए बी के मोल्स जो आएँगे वो कितने आएँगे, twice of x, that is one point eight six moles of A B would be formed. Got it everyone? समझ में आया क्या सभी को? वेरी गुड, बहुत बहुत बढ़िया। चलिए dear students, now let's take the next question and I hope आपको क्वेश्चंस में काफ़ी मज़ा आ रहा होगा, अप्रोच समझ में आ रही होगी। देखिए अब यहाँ पे आपको वैल्यू ऑफ केसी निकालनी है फॉर the reaction. Reaction दी हुई है, मतलब केसी की वैल्यू दी हुई है, एच टू और आई टू ये आपस में रिएक्शन कर रहे हैं to produce H I, to produce H I, got it, yes. अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसमें रिएक्शन का केसी मेंशन्ड है, केसी दिया हुआ है कितना, forty five point nine, forty five point nine दिया हुआ है। टेम्परेचर दिया हुआ है जी कितना, सेवन सेवेंटी थ्री केल्विन टेम्परेचर दिया हुआ है। और यहाँ पे क्या बोला हुआ है, शुरू में one mole of H two लिया गया, यहाँ पे आई टू का टू मोल्स लिया गया और एच आई का थ्री मोल्स लिया गया, ठीक है। और यहाँ पे वॉल्यूम है कितना, वन लीटर, ठीक है। तो आपको I two and H I का फाइनल कॉन्सेंट्रेशन बताना है। I two and H I का फाइनल कॉन्सेंट्रेशन आपको इक्विलिब्रियम जब अचीव हो जाए तो बताना है, ठीक है। तो देखिए गाइज, अब देखिए, अब शुरू में यहाँ पे अभी तक जो क्वेश्चंस थे उनमें क्या था, अभी तक के क्वेश्चंस के अंदर या तो रिएक्टेंट थे, ठीक है, रिएक्टेंट्स थे, प्रोडक्ट नहीं अवेलेबल था। अब तीनों चीज़ें अवेलेबल हैं, है ना। तो देखिए सबसे पहले आप रिएक्शन कोफिशिएंट निकालोगे ताकि पता तो लगे कि इक्विलिब्रियम अचीव हुआ है कि नहीं हुआ। अगर Q की वैल्यू निकालोगे तो that will be you know three का square divide by one into two, यानी नाइन बाई टू वैल्यू आएगी, फोर पॉइंट फाइव आएगी। अब ये जो Q की वैल्यू है it is less than K, के तो यहाँ पे 45.9 है, इसका मतलब इक्विलिब्रियम किधर शिफ्ट होगा, फॉरवर्ड में शिफ्ट होगा, ठीक है, फॉरवर्ड में शिफ्ट होगा, यानी यहाँ पे H2 decrease होगा, H2 combine करेगा I2 के साथ, ठीक है, टू प्रोड्यूस HI। तो HI कितना बनेगा ये, तो इससे काफ़ी अच्छी आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई होगी कि इक्विलिब्रियम किस तरीके से अचीव होता है। Got it everyone? Yes. उसके अलावा एज you can see कि यहाँ पे डेल्टा एन गैशियस जो है वो ज़ीरो है, तो के पी और के सी जो है, यस, वो क्या होगा, इक्वल होगा, ठीक है ना। अब एक बात और आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे अगर डेल्टा एन गैशियस ज़ीरो है तो मैंने अभी बताया था आपको कि वॉल्यूम वाले टर्म्स जो होते हैं, वॉल्यूम वाले टर्म्स वो हमेशा के के एक्सप्रेशन में कैंसिल आउट हो जाते हैं, they are always you know get cancelled out in the expression of K. तो अब के सी की बात करें तो के सी आप सभी जानते हो, क्या जानते हो कि भाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच आई का square divide by concentration of H two multiply by concentration of I two. अब बस क्या करना है आपको, एक इक्वेशन सॉल्व करनी है, ठीक है। एच आई क्या है, three plus two X, V का यूज़ करने की जरूरत नहीं है, एच टू पता है, आई टू पता है। तो गाइज इसको अगर सॉल्व करोगे तो एक्स की value will come out to be zero point six eight, that will come out to be zero point six eight. तो आई टू इसमें कितना आया, आई टू आया वन पॉइंट थ्री टू, ठीक है। और उसके अलावा अगर मैं एच आई की बात करूँ गाइज तो एच आई कितना आएगा, H I will be three plus two X यानी फोर पॉइंट थ्री सिक्स, ये इसकी वैल्यू आने वाली है। Okay dear students, is it clear to you? Okay guys, अब सॉल्व करते हैं इस पर्टिकुलर सेशन का आखिरी क्वेश्चन। गाइज आखिरी क्वेश्चन जो है वो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे टेम्परेचर दिया हुआ है, टेम्परेचर कितना दिया हुआ है, वन थाउजेंड केल्विन दिया हुआ है, ठीक है, वन थाउजेंड केल्विन दिया हुआ है। और यहाँ पे टोटल प्रेशर जो है it is actually zero point one one two A T M, ठीक है ना, एट इक्विलिब्रियम वन वन टू ये है। अच्छा, ये जो फाइनल प्रेशर है ये कब है, जब आई टू का पार्शियल डिसोसिएशन हो रहा है, ये टूट रहा है और टूट के क्या बन रहा है, टू आई यहाँ पे बन रहा है, ठीक है। अब कहा गया है कि अगर कोई डिसोसिएशन नहीं होता, had there been no dissociation pressure would have been, pressure होता पॉइंट जीरो सेवन फोर, ठीक है ना। तो अब आपसे पूछा गया कि अगर नहीं होता, डिसोसिएशन नहीं होता तो इतना होता। अब आपको केपी बताना है, इस पूरे रिएक्शन का केपी बताना है। Got it? तो गाइज वीडियो को पॉज करके you can try it out कि कैसे करोगे, आप दिमाग लगा सकते हो। बाकी I am proceeding with the solution. देखिए अगर डिसोसिएशन नहीं होता तो प्रेशर आपको दिया हुआ है, यानी इनिशियली इतना होगा। डिसोसिएशन हो रहा है तो आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो भाई, देखो ना प्रेशर के टर्म्स में डायरेक्टली आप इसको रिलेट कर सकते हो, क्योंकि pressure is directly proportional to number of moles. तो यहाँ पे अगर पी प्रेशर कम हो रहा है आई टू का, तो यहाँ पे ट्वाइस फॉर्म हो रहा है, ठीक है ना, वही मोल्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हमने ले लिया, तो प्रेशर के टर्म्स में हमने डायरेक्टली इसको एनालाइज कर लिया, ठीक है ना। यस, अब देखो इसके बाद क्या होगा, इसके बाद बस अब टोटल प्रेशर आप सभी को पता है, टोटल प्रेशर कितना आ रहा है, point zero seven four plus P is equal to, इन सबको ऐड कर दो ना, it is equal to yes point one one two, that will be equal to point one one two. इससे pressure will come out to be zero point zero three eight A T M. Is it clear? Yes. बस अब इसके बाद क्या करना है, अपने को के पी निकालना है। के पी क्या होगा, टू पी का square divide by point zero seven four minus P and it will come out to be zero point one six A T M. So guys I hope आपको इस सेशन में काफ़ी मज़ा आया होगा, काफ़ी क्लैरिटी आई होगी कि इक्विलिब्रियम जो होता है उसके क्वेश्चंस को किस तरीके से हैंडल करना होता है। तो गाइज जो भी क्वेश्चन बैंक, जो भी डी पी पीज आपको मिलती हैं जिनमें इस तरह के क्वेश्चंस दिए हुए हैं गाइज, उनसे आप प्रैक्टिस करो, ठीक है ना। ए टी पी स्टार ऐप में जो भी आपको दिया हुआ है उन सबको आप सॉल्व करो अच्छे से, ठीक है, और तभी आपकी रैंक अच्छी आएगी। समझ रहे हो ना, सिर्फ वीडियो देखने से काम नहीं चलेगा, आपको ए टी पी स्टार के साथ मेहनत करनी पड़ेगी guys. Okay dear students, bye bye, take care and.